आज मैं आपके लिए मावा बर्फी की रेसिपी लेकर आई हूँ यह बनाना बहुत ही असान है आईए देखें इसे कैसे बनाते हैं कोई की बर्फी बनाने के लिए यहां पर मैंने 300 क्राम खोया लिया है और इसको क्रेंबल कर लेंगे या कद्दू बश कर लेंगे इस तरह से छोड़े छोटे से पीस में और इस मिठाई के अंदर कम से कम हम लोग 100 ग्राम शगर का इस्तमाल करेंगे मावा बर्फी बनाने के लिए हम लोग एक कड़ाई लेंगे और उसके अंदर अपने खोया को डाल देंगे और इसको धीरे धीरे से चलाएंगे इस तरह से गैस की फ्लेम लोग रखनी है अब इसको लगातार चलाते हुए हम इसके अंदर शकर डाल देंगे इसमें कम से कम 100 ग्राम शकर डालेंगे और फिर इसको स्लो ही आज पर दी में दी में चलाएंगे यह देखिए यह हमारा खोया अब मेल्ट होना शुरू हो गया है इसी तरह से इसको हम पकाते रहेंगे खोय को लो फ्लं पर ही भूनना है और बहुत जादा लाल नहीं करना है बस एक खलका सा गुलाबी बना जाए तब तक ही इसको हमें भूनना है यह देखिए कलर चेंज हो गया है खोय का अब बस हम अपनी फ्लं को बन कर देंगे और खोगे को दुसरी प्लेट में ट्रांस्फर कर लेंगे, इस तरह से, अब एक डिश लेंगे औरUसके अदर एक परजमिंट पीपर लगा देंगे, और उसको हलका से ग्रीस कर लेंगे, बटर से या देशी घी से, अब इसके अंदर जो हमारा खोया मापा तयार किया था उसको ट्रांसफर कर देंगे इस तरह से और हलका हलका से प्रेस कर लेंगे इस तरह से हलके हाथ उसे हम प्रेस कर लेंगे और इसको सेट कर देंगे ये देखिए अब ये देखिए हमारी बर्फी तैयार हो गई है अब इसके अंदर हम चॉप किये हुए पिस्ते डाल देंगे उपर से कुछ हमने बदाम ले लिए और कुछ पिस्ते को चॉप कर लिया है इस तरह से सेट कर देंगे और इसको कम से कम एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे एक घंटा हो गया अब हम इसको पर्चमेंड पेपर से निकाल लेंगे ये देखिए हमारे जो मिठाई है वो सेट हो गई है बस अब क्या करना है अब इसके पीसेस काट लेंगे ये बहुत ही इजी मिठाई और इसको बनाना बहुत आसान है, ये 20 मिनिट में आपके मिठाई तयार हो जाती है, और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, बस अब क्या करना है, बस के पीसे काट लीजे, इस बर्फी को आप स्क्वेर में, ये ट्राइंग्ली में भी काट सकते हैं, वो आपके उपर डिपेंड है, ये बहुत आसानी से बन जाती है, और इसको आप जटपड बना सकते हैं, बस इसको आप सर्विंग ट्रे में सर्फ करिए, और अपने फैमिली मेंबर्स के साथ इंजॉय करिए, अगर मेरी रेसिपी पिसंद आती ही तो इसको लाइक करें, शेयर करें, और मेर